जो पहला सत्र हुआ था उसके आखिर में एस संसत ने एक बहुती गर्मापुर्ण फैसला लिया था और वो फैसला था नारी शक्ति बंदन अधिनियम और उसके बाद 26 जन्वरी को भी हमने देखा किस प्रकार से देश ने कर्तव्य पत पर नारी शक्ति के सामर्थ को नारी शक्ति के सावर्य को नारी शक्ति के संकल्प की शक्ति को अनुभव किया और आज बजेट सत्र का आरंब हो रहा है तब राश्पति द्रवपुदी मुर्मुजी का मारदर्शन और कल निर्मला सितारामंजी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से ये नारी शक्ति के साक्षातकार का परवा है साथियों मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में सबने अपना अपना कार्य किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा आज जब आखरी सत्र में मिल रहे है तब जरूर आत्मन निरिक्षन करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसदी ख्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नगम भी पता नहीं होगा जिनोंने इतना हुर्दंग हो अल्ला किया होगा लेकिन विरोद का स्वर्थ तीखा क्यों नहीं हो आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहीं हो लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को रभानमित किया होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दिनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारीख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिन्होंने भले विरोद्का किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभा का दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हीतों का कंसन दिखाया होगा हमारे खिलाब तीके सीतिखी प्रतिग्या की होगी उसके बावजुद भी मैं आवश्य मानता हूँ कि देश का एक बहुत बड़ा वर्क लोग तंत्र पेमी सभी लोग इस वहवार की सराना करते होंगे लेकिन जिनोंने सिर्प और सिर्प नकारात्मक्ता, हुर्दंग, शरारत्पुन वहवार ये जो किया होगा उनको शायद ही को याद करें लेकिन अब ये बजेट सत्रह आउसर है पस्चाताप का भी आउसर है कुछ अच्छे फुट्प्रिंट छोड़ने का भी आउसर है तो मैं ऐसी सभी मानने साउसदों से आगर करूंगा कि आप इस अउसर को जाने मत दीजिए उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए देश हित में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को दें और देश को भी उत्साव और उमंग से भर दें मुझे विश्वास है आप तो जानते ही हैं कि जब चुनाव का समय निकट होता है तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है हम भी उसी परंपरा का निर्भा करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपके समक्ष लेकर के आएंगे इस बार एक दिशान निर्वेशक बाते लेकर के देश की वित्न मंत्री निर्भला जी हम सब के सामने कल अपना बजट पेश करने वाली है साथियों मुझे विश्वास है कि देश नित्य प्रग्यति की नई नई उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है सर्वस परसी विकास हो रहा है सर्वांगिन विकास हो रहा है सर्वस समावेशक विकास हो रहा है यह यात्रा जनता जनारदन के आशिरवात से दिरंतर वनी रहेगी इसी विश्वास के साथ फिर आप सभी को मेरा राम राम अब सुन्रतते प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी को आज बजट सत्र का पहला तिन है और मीड़े के सामने आए प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी समपोधित किया और उन्होंने नादिश शक्ती को पड़ावा देने के बात की और उन्हों निकाह कि आज राश्ट्रपती का मार्क दर्शन मिलेगा